तो दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर चल रही Thalapathy Vijay की फिल्म Leo ने इंडिया में और दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड्स के झंडे गाड़ दिए हैं। और दोस्तों ये फिल्म आज अपने चौदह दिनों बाद भी बॉक्स ऑफिस पर रुकने का नाम नहीं ले रही और शानदार कमाई के साथ कई सारे और भी रिकॉर्ड्स अपने नाम कर रही है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिल्म Leo के अभी तक के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में जानने वाले हैं। दोस्तों सुपरस्टार Saan Khan की फिल्म Tiger थ्री की एडवांस बुकिंग कितनी हो चुकी है, इस फिल्म का रन टाइम क्या है, और बात करने वाले हैं दोस्तों यहां पर रवि तेजा की फिल्म Tiger Nageshwar राव के बारे में। साथ ही साथ बात करने वाले हैं दोस्तों यहां पर कि सुपरस्टार शाहरुख खान के कैरियर की सबसे बड़ी ग्रोसर Jawan ने अभी तक कितने करोड़ की कमाई कर ली है, ये फिल्म आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर कब देखने को मिलने वाली है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर आप भी इन फिल्मों का इंतजार बेसब्री से कर रहे थे, बॉक्स ऑफिस, बॉलीवुड और साउथ से जुड़ी सभी बड़ी अपडेट्स चाहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं फिल्म Tiger Nageshwar Rao के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में, जिसके लीड में आपको तेलुगु सिनेमा के मास महाराजा रवि तेजा और नूपुर सेनन नजर आई है। अनुपम खेर सर और कई सारे और भी एक्टर्स ने इस फिल्म में उनका साथ दिया है। यह फिल्म दोस्तों एक बायोग्राफिकल ड्रामा फिल्म थी जिसे कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर आज तेरह दिन हो चुके हैं और इन तेरह दिनों में इस फिल्म ने इंडिया में कितने करोड़ की कमाई की है चलिए जानते हैं। दोस्तों बताते चले आपको कि विजुअली ग्रैंड इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर जहां अपने पहले दिन तो एक बेहतरीन ओपनिंग मिली और इस फिल्म का अपने पहले दिन का जो इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन था वो छह करोड़ पचपन लाख रुपए का रहा। दूसरे और तीसरे दिन भी दोस्तों इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर स्ट्रॉन्ग होल्ड करते हुए सोलह करोड़ रुपए कमा लिए थे, जबकि दोस्तों अपने चौथे दिन यानी कि पहले मंडे में चार करोड़ छह लाख रुपए की कमाई के साथ यह फिल्म बीस करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर चुकी थी। तीन से चार बड़ी फिल्मों से क्लैश होने के बावजूद भी दोस्तों इस फिल्म के वीकडेज के कलेक्शंस काफी स्ट्रॉन्ग रहे और इस फिल्म ने जहां अपने पहले हफ्ते में उनतीस करोड़ चौवालीस लाख रुपए सिर्फ इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर कमाए, तो वहीं दोस्तों अपने दूसरे हफ्ते में भी ये फिल्म एक तरह से एक नॉर्मल कमाई करती हुई नजर आई। अपने आठवें दिन एक करोड़ तीस लाख रुपए, नौवें दिन एक करोड़ साठ लाख रुपए और दसवें दिन दो करोड़ रुपए की कमाई करने वाली इस फिल्म के बारह दिनों तक के जो कलेक्शंस थे वो छत्तीस करोड़ रुपए के आंकड़े को टच कर चुके थे। अपने तेरहवें दिन यानी कि आज भी दोस्तों ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर लगभग सत्तर से पिछहत्तर लाख रुपए की कमाई कर रही है, जिससे कि इस फिल्म का टोटल हो चुका होगा लगभग सैंतीस करोड़ रुपए का। World wide box office collections की बात की जाए तो दोस्तों वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म पचास करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर चुकी होगी और बॉक्स ऑफिस पर एक तरह से एक एवरेज फिल्म साबित हो रही है। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर दूसरी फिल्म तो दोस्तों Thalapathy Vijay की फिल्म Leo, जो कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर पैन इंडिया रिलीज होने वाली Thalapathy Vijay की एक बड़ी फिल्म थी, जिसने कि इंडिया के साथ साथ दुनिया भर में रिकॉर्ड्स के झंडे गाड़ दिए। अपने पहले ही दिन पैंसठ करोड़ रुपए की ऐतिहासिक ओपनिंग इंडिया में और एक सौ अड़तालीस करोड़ रुपए दुनिया भर में कमाने वाली Leo ने दोस्तों अपने तीन ही दिनों में तीन सौ करोड़ रुपए के आंकड़े को दुनिया भर में टच कर लिया था। तो वहीं दोस्तों अपने पहले हफ्ते में यह film Indian net box office पर जहां दो सौ पैंसठ करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमा चुकी थी, इंडियन ग्रॉस बॉक्स ऑफिस पर तीन सौ करोड़ रुपए कमा चुकी थी, जबकि दोस्तों वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म लगभग साढ़े चार सौ करोड़ रुपए के भी आंकड़े को पार कर चुकी थी। ऑडियंस की तरफ से दोस्तों इस फिल्म को अच्छे रिव्यूज मिल रहे थे। यही वजह है कि इस फिल्म ने दोस्तों जहां अपने दूसरे हफ्ते में भी सात करोड़ पैंसठ लाख रुपए की नेट कमाई करके शुरुआत की, दसवें दिन इस फिल्म ने पंद्रह करोड़ रुपए कमाए, तो वहीं दोस्तों अपने ग्यारहवें दिन सोलह करोड़ पचपन लाख रुपए कमाने में कामयाब रही। अपने बारहवें दिन चार करोड़ पैंतालीस लाख रुपए कमाए। कल यानी कि अपने तेरहवें दिन चार करोड़ दस लाख रुपए कमाए हैं। तो वहीं दोस्तों ये फिल्म आज भी चार करोड़ रुपए की कमाई करती हुई नजर आ रही है, जिससे कि इस फिल्म का total Indian net box office पर तीन सौ सोलह करोड़ से ज्यादा का हो चुका होगा। World wide box office collections की बात की जाए तो दोस्तों ओवरसीज से इस फिल्म ने दो सौ करोड़ रुपए से भी ज्यादा की कमाई की है, जबकि दोस्तों इंडियन ग्रॉस बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म तीन सौ पचास करोड़ से भी ज्यादा की कमाई कर चुकी है। ऐसे में इस फिल्म का जो टोटल है वो ऑफिशियल तौर पर अब जो निकल कर आ रहा है वो पांच सौ साठ करोड़ रुपए के आंकड़े को टच कर चुका है। और दोस्तों Leo दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर एक तरह से एक ऑल टाइम ग्रोसर बन चुकी है। तमिल बॉक्स ऑफिस पर दोस्तों ये फिल्म दो सौ करोड़ से ज्यादा की कमाई करने वाली दूसरी फिल्म बनी है। वहीं दोस्तों अब बात कर लिया यहाँ पर सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म जवान के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में, जो कि दोस्तों इंडियन सिनेमा की और बॉलीवुड इतिहास की सबसे बड़ी ग्रोसर बन चुकी है और सभी के रिकॉर्ड्स को तोड़ चुकी है। जी हां दोस्तों, आप सभी को बताते चले कि एटली कुमार के डायरेक्शन में बनने वाली जवान, जिसे कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर सात सितंबर को रिलीज किया गया था, इस फिल्म के लीड में आपको शाहरुख खान के अलावा नयनतारा, दीपिका और कई सारे एक्टर्स नजर आए थे। अपने पहले ही दिन पिचहत्तर करोड़ रुपए की हिंदी नेट बॉक्स ऑफिस पर ऐतिहासिक ओपनिंग लेने वाली इस फिल्म ने दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर एक सौ उनतीस करोड़ रुपए की हिस्टोरिकल ओपनिंग ली, जो कि दोस्तों बॉलीवुड की दूसरी सौ करोड़ी फिल्म बनी। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म ने बॉलीवुड के सभी के रिकॉर्ड्स को तोड़ दिया और नंबर वन ओपनिंग के साथ साथ यह फिल्म बॉलीवुड इतिहास में भी एक नाम अपना दर्ज करा चुकी थी। अपने शुरुआती तीन दिनों में दो सौ करोड़ और अपने पहले ही हफ्ते में तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए की कमाई के साथ इस फिल्म ने दंगल बंगल को सबको पीछे छोड़ दिया। अपने दूसरे हफ्ते एक सौ छत्तीस करोड़, तीसरे हफ्ते छप्पन करोड़, चौथे हफ्ते पैंतीस करोड़ और जहां अपने पांचवें हफ्ते में नौ करोड़ इकहत्तर लाख रुपए की कमाई के साथ ही ये फिल्म छह सौ करोड़ के भी आंकड़े को पार कर चुकी थी। छठे हफ्ते में दस करोड़ अस्सी लाख रुपए और अपने सातवें हफ्ते यानी पचास दिनों तक छह सौ उनचालीस करोड़ रुपए की कमाई के साथ ही इस फिल्म ने इंडियन सिनेमा की सबसे बड़ी ग्रोसर होने का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया था। दोस्तों बताते चले आपको कि इन पचास दिनों में इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर जहां छह सौ उनचालीस करोड़ रुपए कमाए थे, तो वहीं दोस्तों वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म ग्यारह सौ पचास करोड़ रुपए के आंकड़े को टच करने वाली बॉलीवुड की पहली फिल्म बनी थी। अगर बात की जाए इस फिल्म के ऑनलाइन प्रीमियर की, तो दोस्तों बताते चले आपको कि दो तारीख यानी कि कल सुपरस्टार शाहरुख खान के बर्थडे पर इस फिल्म का ऑनलाइन प्रीमियर आपको देखने को मिलने वाला है, वो भी नेटफ्लिक्स पर। जी हां दोस्तों, दो महीने बाद फिक्स ये फिल्म ऑनलाइन प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स पर रिलीज होने वाली है, जिसे कि आप अपने घर में और अपने मोबाइल में भी स्ट्रीम कर सकते हैं। शाहरुख खान की ये फिल्म बॉलीवुड की सबसे बड़ी ग्रोसर फिल्म साबित हुई है। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर फिल्म टाइगर थ्री के बॉक्स ऑफिस प्रोडक्शन और एडवांस बुकिंग कलेक्शंस के बारे में, जो कि दोस्तों दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर एक रिकॉर्ड बनाने वाली है। और दोस्तों बारह नवंबर यानी कि दिवाली के मौके पर यह फिल्म जितनी कमाई इंडियन बॉक्स ऑफिस पर करेगी, शायद ही आज तक किसी फिल्म ने दिवाली के मौके पर इतनी बड़ी ओपनिंग ली होगी। जी हां दोस्तों, आप सभी को बताते चले कि मनीष शर्मा के डायरेक्शन में बनने वाली टाइगर थ्री, जिसके लीड में आपको बॉलीवुड के भाईजान सलमान खान, Katrina कैफ और Emraan हाशमी नजर आने वाले हैं। यह फिल्म दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर बारह नवंबर यानी कि फिक्स दिवाली के दिन रिलीज होने वाली है, जिसकी एडवांस बुकिंग आज से चार दिन बाद यानी कि पांच नवंबर को शुरू होगी। लेकिन दोस्तों बता दें आपको कि इस फिल्म की जो एडवांस है उसे ओवरसीज मार्केट में पहले ही शुरू कर दिया गया है, जहां पर दोस्तों इस फिल्म ने गल्फ कंट्रीज यानी कि दोस्तों यू ए ई में पठान के रिकॉर्ड्स को तोड़ते हुए पांच हजार से भी ज्यादा टिकट अपने रिलीज से बारह दिन पहले ही सेल कर दिए हैं। यू एस ए में दोस्तों इस फिल्म की जो एडवांस बुकिंग है वो दो लाख डॉलर के आंकड़े को पार कर चुकी है, जबकि दोस्तों यू के, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी इन सभी जगहों को मिलाकर इस फिल्म की जो एडवांस बुकिंग है वो तीन करोड़ रुपए के भी आंकड़े को पार कर चुकी है। इंडिया में दोस्तों जैसे ही इस फिल्म की एडवांस को ओपन किया जाएगा, यह फिल्म दोस्तों इंडिया में भी हिस्टोरिकल एडवांस हासिल करेगी और हो सकता है दोस्तों कि अपने दिवाली वाले दिन तो ये फिल्म तीस से पैंतीस करोड़ की ही एडवांस ले, लेकिन दोस्तों उसके अगले दिन के लिए इस फिल्म की जो एडवांस रहेगी वो शायद साठ से सत्तर करोड़ रुपए की आसानी से रहने वाली है। यह फिल्म दोस्तों सिर्फ अपने तीन ही दिनों में तीन सौ करोड़ रुपए से भी ज्यादा की कमाई दुनिया भर की बॉक्स ऑफिस पर करने वाली है। साथ ही साथ दोस्तों अपने लाइफ टाइम में पंद्रह सौ करोड़ रुपए की कमाई भी कर सकती है, अगर इस फिल्म को किसी भी फिल्म से कंपटीशन नहीं मिला तो और ऑडियंस की तरफ से अच्छे रिव्यूज मिले तो। आपको क्या लगता है दोस्तों, टाइगर थ्री की बॉक्स ऑफिस पर ओपनिंग कितने करोड़ की रहेगी? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और दोस्तों बॉक्स ऑफिस, बॉलीवुड और साउथ से जुड़ी सभी बड़ी अपडेट्स के लिए आपके अपने चैनल Review Bazaar को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।